तो हेलो गाइस आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से में ने ओनियन पिल्स का एक लिक्विट फर्टिलाजर बनाया है स्टेप नमबर वन कि मैंने मार्केट से जो लोग जो मंडी वाले होते हैं वो जो ओनियन फेक देते हैं उसका जो पील्स होता है वो कलेक्ट कर कि मैंने घर लाया है आप देख सकते वीडियो में कितना सारा ओनियन मैंने लाया है यहाँ से अगया है कि अगया है इन शारी ओनियंज को फिर मैंने एक प्लास्टिक की बकेट में डाल के उसमें थोड़ा सा पाने डाला है कि इसमें कुछ आलू भी थे जो खराब होए थे आलू भी एक उसका चिलका बोलिये या उसमें चिस जो भी एक्स्ट्रक होने वाला जो न्यूट्रेशन है वो पाने में मिलने के बाद उसका अच्छा खाद बनेगा लिक्विट फर्टिराइजर की तरह जो प्लांट्स के अच्छा होता है तो मैं अभी रख रहा हूँ पाने डालके तो दीन बाद हम फिर से चेक करेंगे कि किस तरह से इसका जो कुछ गलर है या कुछ जो न्यूट्रेशन है वो उस पाने में मिक्स हुए है नहीं हाला कि इसकी जो स्मेल है वो बहुत गंदी आती है बट यह प्लांट्स के लिए अच्छा है और यह काफी न्यूट्रेशनल वैलूस प्रवाइड करता है प्लांट्स के लिए तो यह इंपोर्टन भी है फाइनल सेवन डेज बात मैंने कुछ घर के जो कुछ कच जो किचन वेस था उसको भी उसी तरह से प्रैक्टिकल करने के लिए रखा था जिसमें ओनियन पील्स भी है घर का जितना भी सामबार हो या मटर की चिलके हो सारी चीज़े मैंने यहां डालके एक धूप वाली जग पर रखके मैंने यह सब किया है कि पाने डालके रखा हुई चीज और इसको भी साथ दिन हुए है और इसको भी मैं चान के पाने उस पानी को प्लांट्स को दूँगा कि इसमें और पाने डालके मैं इसको रख दूँगा और चलो अब साथ दिन बात वो देखते हैं जिसके लिए हम नितनी प्रिपरेशन की हैं और आप देख सकते कि उन अनियन के पील्स में जो भी कलर था जो न्यूट्रिशन थे वो डायलूट हो चुकिए पाने में जिसे जब में फिल्टर करके उस वाटर को प्लांट्स में देने के रिए रेडी कर रहा हूं कि इसकी स्मेल बहुत ही गंदिया आ रही है मैं सच बताओ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए कि इसकी स्मेल इतनी भी बुरी होगी जब तक कि यह पैक था तब तक तो नहीं थी उसके बाद जब जब से मैंने इसको ओपन किया है तब से बहुत ही ज़्यादा बदबु आ रही थी कि अगर घर पर ट्राइ करते हैं तो ऐसे जगा जरूर रखें जहां आपको इससे डिफिकल्टी ना हो और श्लैप के या च्छत वाली जगा पर ऐसे जगा रखें जिससे आसपास भठकते ना हो और इस तरह से टाइट ली एक पैक्ट बकेट में इसको रखिए तो यह रहा मेरा लिक्विट फर्टिलाइजर जो मैंने ओनियन पील्स से बनाया है और इसके अलावा मैंने जो भी घर का कीचन वेस्ट मतलब एक्स के शेल्स होगे या ओनियन पील्स होगे या जो अपना गार्लिक होता है उसकी पील्स हो गए यह सारी चीज़से पत्ति या जो अपना मतलब पत्ति मतलब चाई की जो पत्ति होती है लेज अधरक होता है उन सभी का जो भी कुछ बचा कुछा वेस्ट है वो मैं एक कंटीनियर में स्टोर कर रहा हूँ ताकि मैं अच्छा खाद बना सकूँ यह स्टोर कर दो झाल क्याई झाल झाल